नमस्त्रा दूस्तों दूस्तों आज जिस स्टॉक की चर्चा करने वाला हूँ वो कैमिकल सेक्टर का तो स्टॉक है बोलने के लिए लेकिन इस स्टॉक के अंदर बहुत सारे अन्य बिजनस आप कह सकते हैं कंपनी इंगेज होती है और उन कंप्लीट जो भी कह सकते हैं आप बिजनसे हैं और चार बिजनसे कंपनी के कौन कौन से आपको बताऊंगा मैं कुछ सेग्मेंट जो हैं वो काफी प्रैशर के पीरीड से गुजर रहे हैं दोस्तों अ इस बार के जो कॉर्टolen नीदसरी के नंबर खोताओं हो कितने जादा इसाथ हैं डिजास्ट्रस रहें जी हाँ डिजास्ट्रस ही एक सही वर्ड होगा लेकिन आप उसे आप कह सकते है रहे नहीं कहसी हुकि पॉइंट भी कह सकते हैं ठीक है पैकेजिंग जो इंडस्ट्री है वो तो मतलब आप कह सकते हैं अपने बहुत ही बुरे दोर से गुजर रही है तो यह तमाम चीज़ें कमपनी के ओवर और बिजनस में इंपेक्ट कर रही है ठीक है तो ऐसे में बहुत सारे जो कॉमेंट्स थे वो इस एक स्टॉक पर चिक्के था कि इसके उपर एक complete analysis का वीडियो लेकर के आईए तो मुझे लगा इस स्टॉक के उपर लाना चीज़ें इस स्टॉक का नाम जैसे मैंने बताया आपने thumbnail भी देखा होगा SRF Limited दोस्तों एक अच्छा comment था कि बहुत क्या train छूट चुकी क्या stock भाग जाएगा बहु उस stock कहां भागेगा भागा कहा है वो इतने दिनों से ठीक है और disclosure के रूप में बता दू कि मैं या मेरी family member SRF में invested है बट जब भी stock 2000 के आसपास आता है एक छोटा सट्ट कोड़ा लेते हैं और बैढ़ जाते हैं क्योंकि अभी आप समझिए problem stock नहीं है यह overall business में problem है ठीक है packaging जो इनका एक segment है वहाँ पर pressure है company का जो आपके सकते हैं एक दू segment जो और है वहाँ से problem हा रही है chemical business no doubt कुछ अच्छी चीज़ें दिखा रहा है शायद quarter form में कुछ down आपके सकते हैं अब टिक देखने को मिलेगा बट इस बार problem रहा है fluorochemical एक आपके सब्सक्राइब cyclically weak उनका रहता है वो चीज़े हैं ठीक है तो यह तमाम चीज़ें मिला गरके stock में pressure बना रही थी इनके numbers पे pressure बनाई है तो अब way forward क्या हो सकता है तो देखे यदि आप SRF में निवेशिद हैं या निवेश की सोच रहे हैं आप अगर ये video देख लेंगे पूरा भले टुकडों में देखें मुझे नहीं लगता कि कोई भी आपके जो questions या query है वो रहे जाएंगे ठीक है आप SRF में निवेशिद हैं तो एक चीज़ ध्यान में रखें अभी भी stock के short to medium term में pressure है ये अभी rocket बनने वाला stock नहीं है ठीक है ये अभी थोड़ा सा pressure रहेगा हाँ company जिस तरह से लगातार capex plan कर रही है specially future को लेकर के specialty chemical business में उनका capex बहुत ज़ादा है का focus बहुत जाता है उसे long term के लिए का अच्छा ये pick बनाता है लेकिन विया long term जो word है न ये बहुत broader word है ये long term कहां जाके खतम होगा किसी को नहीं पता रहता है ठीक है so as a retail निविशक सिर्फ आँ long term के लिए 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 आप नहीं कर सकते क्योंकि आप लेंगे stock गिरता है और अगर बाजार भी उस सद गिर गया तो भाई साब बहुत लंबे समय के लिए फस जाते है ये चीज as an investor mindset आपको पता होना चाहिए ठीक है तो as a long term view समझेगा stock को और अगर चल्म में पहली बार आएं मैं इसी प्रकार के वीडियो बनाता हूँ प्लीज चैनल को सब्स्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कीचेगा वीडियो को पूरा देखिएगा भली टुकडो में देखें मुझे ऐसा लगेगा लगता है कि आपके बहुत सारे queries solve हो जाएंगे नहीं होंगी comment box बताइएगा आपको और कौन से stocks के बारे में complete analysis का वीडियो चाहिए ये प्लीज मुझे comment box में जरूर बताइएगा तो अब without wasting any time सब्सक्राइब के चलता हूं वीडियो के second part की तरफ दोस्तों तो दोस्तों सबसे पहले चलते हैं company overview में ठीक है अब देखें सबसे कुछ step shot है यहाँ पे 90 plus countries में ये company जो है export करती है चार countries में इसके operations है दोस्तों ठीक है 15 से जादा manufacturing facilities है 8,000 से जादा global workforce है company की 14,870 crore का revenue है company के बास 35% जो business है वो packaging से आता है और packaging के हाल कितने जादा बुरह है यह मुझे आपको पताने की ज़रूरत नहीं है इससे पहले भी दोस्तों जब हम ITC की complete analysis के थे तो जी हाँ आपको पता होगा जिसे मैं पहले भी बूल चाहँ कि महीं आजकल जो companies हैं उनकी complete analysis की videos बना रहा हूँ तो अगर आपको किसी वीडियो आपको किसी stock का analysis चादने तो comment box बताएगा तो वैसे ही मैंने ITC का पता है वहाँ से आपको की समझ में आएगी कि जो Chinese supply या दोस्तों all over the world इंडिया में नहीं वो एक बहुत negative असर पूरी filming packaging industry में कर रहे है और इस देखे 35% तो revenue ही से आता है 50% chemical से आता है 15% technical, textile और other से आता है और इस एक वीडियो में ये तीनों ही business segment में हम एक किस तरह के numbers आए है क्या challenges है इसमें ताकि आप, देखे मेरा काम है जैसे पहले बताया मेरा काम है सिर्फ आपके सामने information रखना ठीक है कोई खरीदना, बेचना ये मैं नहीं बता सकता हूँ हाँ, जैसा पहले disclosure बताया है वो आज भी disclosure फिर सिक बाते दे रहा हूँ कि ये SRF में, जब मैं video record कर रहा हूँ मैंने वहाँ पे accumulation स्टार्ट कर दिया है ठीक है और currently मैं profit में बैठा हूँ मैं जब कहता हूँ दोस्तों, मैं या मेरी family member ठीक है, उसमें invested हो सकते है ठीक है, और currently SRF में थोड़ा बहुत profit है ठीक है, और मेरा vision काफी लंबा है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ये जो packaging है न दोस्तों ये थोड़ा सा और परिशान शायद करेगा भी तो जो 2000 का level है ये एक बहुत बड़ा psychological support है मैं आपको बता दूँ अगर ये तूटता है क्योंकि बाजार में क्या हो कब हो नहीं बता सकते अगर वो तूटता है दोस्तों तो शायद फिर एक बड़ी गिरावट और आ सकती है ठीक है, ये चीज़ ध्यान में रखेगा आप देखें, EBITDA 3788 करोड कर रहा है और profit of tax 2162 करोड रुपी ठीक है ये यहाँ पर हो गए अब अपने काम को आगे बढ़ाते है आप देखें, business overview में business profile में आते हैं सबसे पहला है chemical किस chemical में है, बाई सब specialty chemical में, ठीक है Intermediates API, AI आपके सकते है, API में हो गया specialist application में, ठीक है और CDM में है, कौन सा contract development manufacturing अब आपको याद होगा API हो गया, contract development manufacturing हो गई हमें इससे पहली भी चर्चा की किसी पे, जी हाँ, Lores Lab में Lores Lab का जो complete एंस के वीडियो में लेकर के आया, वहाँ पर आप जाके देख सकते हैं, आपको समझ में आएगा कि इस शेत्र में किस प्रकार की चीज़ें चल रही है ठीक है, फिर fluorochemicals, बाई सब refrigerants, pharma propelants industrial chemicals में, इन सब चीज़ों में ठीक है फिर, आप देखे हैं आपे films और for flexible packaging, ठीक है ये इस प्रकार की चीज़ें, और फिर है, tire cord fabrics, nylon और polyester, ये technical textile गंडर, ये प्रकार की चीज़ें आती है, technical textile मतलब दोस्तों आपको समन में आयोगा, tire cord fabric, जो nylon, polyester, belting fabric, ये चीज़ें, फिर others में आते है, coated fabric और laminated fabrics, ठीक है, तो भाई, आपको अब business, और उसके under कौन से चीज़ें है, वो काफी हद तक समझ में आ चुकी हैंगे दोस्तों, ठीक है अब next चीज में चलते हैं ये देखे, ये है भारत, और यहाँ पर कौन कौन से manufacturing facility है ये यहाँ पर लिखा हुआ है, कौन कौन से है तो देखे ये, आप देखे तो all over इंडिया में काफी अच्छे तरीके से scattered है ये चीज़ें, ठीक है चाहे, यहाँ तमिलनाट में आप कह लीजिए है इनके बास, गुजरात में है, राजस्थान में है ठीक है, और ये मद्र प्रिदिश में काफी ज़ादा है, ठीक है तो ये इस प्रकार की चीज़ें आपको यहाँ देखने को मिल रही है सबसे पहले देखे फ्लोरो केमिकल, स्पेशली केमिकल राजसर इंडिया भिवंडी में यहाँ पे है दोस्तों, ठीक है और लमिनेज़ेट फैब्रेक्स उत्तराखंड में है और कोटेट फैब्रेक का तमिलनाट में है ठीक है इंटरनेशनल ओपरेशन भी है जो साओट आफरिका, थाइलेंड और हंगरी में ठीक है, तो देखिए, मैं इसलिए कहता हूँ जो investor presentation है उसे हमें बहुत अराम से अच्छे से समझना चाहिए तो यह हो गए इनकी manufacturing facilities अब आते हैं क्या, market leadership across business किस-किस में, देखिए, specialty chemical, fluorochemicals, packaging film, technical textile ठीक है, आप देखिए, भाई, relation अच्छा है, market customer यानि जो बड़े customer होते हैं, तो यह, मैं यहाँ पॉस कर देता हूँ अगर आप इसे बहुत अच्छे से पढ़ना चाहते हैं, तो पढ़ सकते हैं वरना अब इस चीज में हम tummy लगाएंगे, तो main जो मारा focus है, वो छोड़ जाएगा ठीक है, यह प्रकार की चीज है, नेक्स चीज में चलते हैं, यहाँ जानकारी के लिए growth lever क्या क्या है, यह आने वाले समय में, वो कौन सी चीज है, जो बहुत ज़्यादा important और game changer एक प्रकार से थाबद हो सकती है, देगे, company के रही है, leadership business बनाना है अपने को, focus करना है, बनाना है, और market leadership बनानी है business segment में, यह innovation करना है through research and development, high and value added products बनाना है, और देगे, यह सिर्फ chemical नहीं, कोई भी business में, अगर आप value added product में नहीं काम करेंगे, आप margin आज नहीं, तो कल आप गवाएंगे, यह गवाएंगे, value added product में किस तरह बहुत ही अच्छे से काम करते हैं, आपको heritage food को देखना चाहिए, ठीक है, अगर आप चाहते है, heritage food के ऊपर मैंने आपको पता है, stock को 140, 50% दे चर्चा कर रहे हैं, वहाँ stock दुगना हो चुका है, ठीक है, अगर आप चाहते हैं, उसके build company respected for its R&D capabilities, यहनि more or less company गया रहे हैं, यह हमको research development में बहुत ध्यान देना है, और value added products बनाने हैं, और आपको value added product बनाने हैं, तो बिन research development के आप नहीं कर सकते हैं, यह है आपका business overview, कैसे है, आपका gross operating revenue है, वो इस बार 3053 करोड रहा है, year on year आपके 12% की गिरावट है, जी हाँ, 12% की गिरावट है, year on year, ठीक है, फिर आपका, आप कह सकते हैं, आपके बिया, bad profit of the tax इस बार, 253 करोड आए है, जो पिछले साल, आप कह सकते हैं, 510 करोड था, 22% से जादा की गिरावट है आपकी, और यह month, annoying month के हिसाब से देखेंगे, तो इस प्रकार की चीज़ है, तो द चीज़े थी, market को पता था, कि यह problem तो है, numbers जो है, थोड़े खराब आ रहा है, आने वाले, और number जो estimate था, उससे थोड़े से मुझे लगता है, खराब आए, ठीक है, 2000 के आसपरस company को ने कुछ वड़ा support भी लिया, और वहां से भागते भी आपको दिखाई दे रही है, ठीक 1756 करोड था, यानि यह बहुत बहुत बढ़ी गिरावट है, ठीक है, 9 मंत में अगर आप पाएंगे, तो यह 15%, 15.6% की गिरावट है, ठीक है, overall जो contribution आपका revenue रहता है, overall business में, यह इस बार 45.6% कर रहा है, जो एक साल पहले, 50% से भी जादा था, यानि आपका chemical business का जो segment है, व आपको 50 रुपए और 50 पैसे का धन्दा देता था, जो घट करके 45 रुपए और 60 पैसा दे रहा है, यह आपके margin, EBIT margin, आप देखें, आपे कितनी भायंकर गिरावाट है, ठीक है, तो आद देखेने को मिल रहे है कि भाई साब जो chemical business है, वो no doubt subdued रहा है, demand में कमी रही है, हम में हमेशा कहता हूँ, भाई साब दो चीज़े होती है, headwinds, tailwind, कहीं भी आप report पढ़ रहे हैं, आपने पढ़ा, कि भाई साब headwind है, headwind में जो सामने से हवा रही है, यानि जो मुश्कलात पैदा कर रही है, tailwind लिखा है, तो बहुत positive यह company के लिए, तो बहुत सारे headwinds रहे है, जिसके current, inventory realization by certain key customer, ठीक है, हाँ, कुछ improvement देखने के यह performance दोस्तों, latter part of the quarter, latter part मतलब, दूसरे part में, इस quarter के, ठीक है, कुछ अच्छी देखने को में लिए, और खासकर, significant revenue देखाना जाएगा, quarter for में, तो, company कह रही है, जो latter part थानवा, December quarter, यानि हम more or less कह सकते है, November, December के आस हाँ से कुछ काफी अच्छा business देखने को मिले, ठीक है, maintain strong customer engagement for complex downstream product, वो product जो बहुत साथ complex है, वहाँ पर customer बहुत strong है, और तीन नए product launch किये गए है, aggro vertical में, और भाई सब aggro vertical और बहुत साथ आपके सकते struggle कर रहा है, overall में, ठीक है, और कुछ मजबूत pipeline नी रखी हुई है, न nine month में किया गया है, और quarter four में 700 करोर का project commission होने की schedule है दोस्तों, और आने वाले quarter में आप scale up करते हो, देखेंगे focus, ठीक है, market trend किया है, ठीक है, ये तो हो गई highlight जो रहा है numbers के, market क्या कह रहा है global, बाई सब demand outlook जो है न, वो बहुत मजबूत रहने वाली है, medium to long term, inventory realization आप देखे ही है, ठीक है, कुछ positive traction देखने को मिल रहा है, global supply chain जो है दोस्तों, ये बहुत जादा impacted है, various geopolitical situations कर रहा है, और मुझे ये समय नहीं आ रहा है, ये मैं बहुत, आपने से reports पढ़ रहा हूँ, ये supply chain को लेकर के वापस जो concern बैदा हो रहे है, इसकी चर्चन लोग कम कर रहे है, ठीक है, सब कहने बहुत है, demand में कमी है, ये है वो है, लेकिन supply chain में भी issues हैं, और ये चीज मैं बता दूँ आपको, quarterfoam में मैं मैं रुझे लगता है, थोड़ा सा और दबाव बनाते दिखाई देंगे, तो ये चीज ज़रूर ध्यान में रखेगा, ठीक है, लेकिन जो raw materials को जो अच्छी खबरें आ रही है, material pricing को लेकर के, वो कुछ stabilization होते हुए, stable होते हुए दिखाई दे रही है, ठीक है, तो ये तो होगा कि आपका chemical business का, ठीक है, ये अब आप देखें, कुछ चीजों को लेकर के, company के बास 146 global patent है जो guaranteed है, और 430 patents के लिए already apply किया जा चुका है, ठ Chemicals Technology Group, CTG, is actively engaged in development of new process technologies, और इसमें focus किसमें किया गया है, की focus किया है, high end molecules का, ठीक है, strong internal competencies and capabilities, ठीक है, और ये state of the art के resident development facilities है, बहुत है equipped होगी दोस्तों, और एक ingenious team of scientists और engineers में लग रहे हैं, दो R&D center इंडिया में, भिवंदी राजस्तन गुरुग्राम में, और 14 नय process patent है दोस्तों, guaranteed in, जो 9 month, जो 9 month complete है December में, 14 नय process patents आपको मिले हुए हैं दोस्तों, ठीक है, चलिए, next है, chemical business, ठीक है, chemical business, क्या है, fluorochemicals business, अब इसमें key highlight किया है, एक एक चीज के उपर यहाँ पर यहाँ पर बारिकी से कंपनी ने बात किया है, business performance काफी subdued रहा भाई साफ, seasonal, यह actually seasonal भी weak रहता है, यह quarter, margin को लेकर के बड़ा pressure है दोस्तों, ठीक है, और काफी slugation है, कमजोरी growth आपको agrochemical और pharmaceutical industry में, जो देखने को मिल रही है, वो adverse effect कर रही है, हमने ITC की जब चर्चा की थी, वहाँ पर भी agrocam ने और packaging ने बड़ा दबावणा के रखा हुआ है, ठीक है, अब anticipate performance equivalent quarter 4, यह दूसरी चीज है, जो quarter 4 में कहा जा रहा अच्छी, और यह फ्लोरो chemical business के लिए अच्छा क्या है, कि upcoming जो season है, वो थोड़ा अच्छा होता है दोस्तों, ठीक है, और भी जो चीज़े आप pause करके देख सकते हैं, but overall, it's a good thing, और आपको याब होगा, गडगरी साब ने बोला था कि भाई साब अब cabin में AC लगा होना चाहिए, outlook for domestic passenger vehicle and room AC market expected to be healthy in 24 की बात हो रही है, और SRF, ये HFC freeze in China recommend for January 24, ये काफी फाइदा दखरते हैं, SRF को दोस्तों, ठीक है, next आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं, पैकेजिंग फिल्म की ये तो भाई साब, मतलब आप देखिए, ये already, आपको लग रहा होगा कि मैं बोल रहा हूं, पैकेजिंग बिसनस अच्छा नहीं है, अच्छा नहीं है, लेकिन, इसे ने उतना डैमेज तो नहीं किया है, कि भाई साब ये already बहुत डैमेज था, आप देखिए, segment revenue है, 1090 करोड, जो एक साल पहले 1202 करोड था, ठीक है, मात्र नौ पढ़न जाता कि गिरावट हुई है, EBIT में 62% साफ हो गए, literally 62%, और इ इस एक highlight से आपको समझ में आएगा, अगर आपके पास कोई अन्य पैकेजिंग फिल्म की stock है, तो भी आपको समझ में आएगा, देखिए, business continue to face supply overhang, resulting pressure and margin, ये जो supply लगातार, एक बहुत बड़ा सरदर्द बनी हुई है, वो बहुत प्राव्म कर रही है, margin pressure पैदा कर रही है ठीक है, और आपको याद होगा, कंपणी ने aluminum foil की facility, 1 January 2024 को commence की है, 536 करोड में, क्यों, to focus on ramp up sales over the end swing quarter, आने वाले quarter में तयारी कर रही कंपणी, ब्योपीटी मार्केट जो है दोस्तों, वो लगातार, over supply की situation को face कर रहा है, ये बाई सब polyplex भी इसी कारण बहुत प्रावार खा एक imbalance पैदा हो रहा है दोस्तों, margin और में लगातार pressure दोस्तों, Chinese player के द्वारा लगातार persistent competition दिख रहा है, और ये continue रहेगा दोस्तों, Southeast Asia में, बात कर लेते red sea crisis की, आप देखें, leading to longer shipping cycle, red sea crisis, healthy rebel, जो जीना दो बहर कर रखें दोस्तों, और आप देखें, potential creating demand for local new supplier, ठीक है, य एक चीज़े हैं, तो overall आप देखें, तो चीज़ें कुछ काफी अच्छी हैं नहीं दोस्तों, ठीक है, packaging को लेकर की, और ये cup ठीक होगी, इसे बूल पाना थोड़ा tough है, आप बात करतें क्या, technical business की, देखें, यहाँ पे आप देखेंगे, तो 7.6% की year on year बढ़ोत्री होई है, technical textile ने, एक काफी अच्छा number show किया है, ठीक है, habit में तो 101% से जाधा का आपका jump आया है, तो जो technical business है, उसने, आप कह सकते, अच्छा, ठीक, ठाक से, खास करकी habit की term पे, काफी अच्छा मजबूती दिखाई है, ठीक है, अब ये क्या है, तो देखें, key highlight देखेंगा textile में, इनका जो मनाली प्लांट है दोस्तों, उसकी operation में impact हुआ था, December 2023 में, क्यों, जो cyclone, Michuang आया था दोस्तों, जिसका रण, operation लार्जी रेज़ेंबाई जनवरी, लेकिन, जनवरी तक जो problem दिख सॉल हो गई थी, ठीक है, adequate insurance cover in place on a reinstatement value basis, ठीक है, ये तमाम चीज़े हैं, despite the impact on मनाली operation, business delivered healthy province quarter 3, और वैसा मनाली प्लांट में प्लांट होने के बावजूद कंपनी ने, इस नमर को पेश किया है, तो आज समझ ये technical textile को लेकरके, कितनी positive मान रहा है, ठीक है, अब चो domestic demand ये expect किया जा रहा है, ये strong रहेगी दोस्तों, belting fabrics में, ठीक है, और चो domestic polyester industry, यान industry, वो supported by quality control orders on imports, ठीक है, तो technical textile को लेकरके, company स्थोड़ी positive है, और future को लेकरके, वो थोड़ी optimistic दिख रही है, ठीक है, अब अब अधर की highlights क्या है, अधर की highlights है, ऐसा रहे अपने वापस से leadership प्राप्र कर लिए बाइसा, quoted fabric में, ठीक है, और एक strong demand witness किया है, और ये expect किया जा रहे है कि stable रहेगी, कहाँ पे, coated fabrics में, notable growth कहाँ दिखी किया ये दोस्तों, blackout fabrics, high JSM lute fabric, storage liners, ठीक है, ये तमाँ ये, बात के दे, laminator fabrics की, sustained price और market position with plant operating at maximum capacity, over supply situation continue, foresee steady sales in the upcoming quarter, ठीक है, तो ये जो laminator fabrics है, इसको भी लेकरके, चीज़ें थोड़ी positive होती दिखाई दे रही है, but, जो coated fabric का business, क्योंकि इसका, आपने देखाऊगा, other business, जब मैंने कहा था, तो उसमें coated और laminated fabrics आपे है, ठीक है, अब क्या बात करनी है, आप बात करनी है, बात करनी है, major highlights for investor की, देखे, the ramp up of key capacity, अवेटेड, ठीक है, क्या है, आप देखे, SRF न दोस्तों, by 200 crore, और देखिए, मेर खबर निकल गया, इतना, SRV की बड़ा jump दिखाया था, और मैंने कहा था, बाईया, सिर्फ खबर आने से की capex होने वाला है, क्यों भागता है stock, और पता है लोग उसमें खरदारी क्यों करनी लगते है, बाईया, अच्छे stocks, मैं हमेशा कहता हूँ, अच्छे stocks, अगर आपको कर रहा है financial 25 में दोस्तों, और जो early estimate था, यह 2900 से 3000 करोड था, यानि की 80 to 85% जो है capex allocation दोस्तों, यह chemicals को दिया जा रहा है, यानि capital business में company का बहुत साथा focus है, ठीक है, next क्या है, जो आने वाने की project हैं, जैसे PDFE, poly, tetra, fluor, ethanol, ठीक है, एक refugitive gas, जो R32 plant है, और aluminium foil plant जो है दोस्तो ठीक है, और जो ref gas है ना, यह जो AC को लेकर के इतना माहौल बना जा रहा है, और जीक है, यह जा रहा है कि बाई-जाव इस पर अल नीन हो आएगा, तो SRF जैसे stocks के लिए अच्छा रहेगा, वो प्लान जो commission हो चुका है, और company बहुत looking forward कर रहे हैं दोस्तों, अपने sales को आने which is currently imported and has application to consumer electronics, energy storage system और EV charging system, देखिए, यह चीज़ और याद रखिए, वो chemical companies जिसका focus import replacement में है, यानि वो product जो हम यहां नहीं बनाते हैं, उनका import किया जाता है, अगर हम घर में कम करने लग जाए, तो वो बहुत positive होगी, और उन्ही में से ही आता है अपका capacitor grid BOPP, ठीक है, next POPP, sustained growth for specialty chemical sector, जो sustained growth है दोस्तों आने वाले समय में, वो specialty chemical sector को लेकर बात कही जा रही है, काया जारे भाई सब, लोग bullish ही है, medium to long term prospectus को लेकर के, specialty chemical sector में, और जो massive revenue opportunity दिख रही है दोस्तों, import substitution में, आप लेकें, इंडिया का जो total specialty chemical import है, वो estimate का है, 56 billion डॉलर जिया, 56 billion डॉलर का, आपके सकते हैं, opportunity रखी है, companies के सामने, और आप देखें, potential rise in, potential rise in exports given, China plus one strategy followed by global customer, और favorite government policies जो है दोस्तों, जैसे tax incentive और production link incentive, similar, scheme similar to that of pharmaceutical sector दोस्तों, कहाए जा रहा है कि we believe that, conducive government policies, product innovation, massive export opportunities, और low input prices जो हैं, वो help करेंगी, sector को report करने में, high double digit earning trajectory, आने अले 2 से 3 सालों में, तो एक बात तो आप समझ लो, भाई साब, कि short term का view है, अगर आप लगते हैं, थोड़ी घबराट होगे, और 2000 के नीचे बहुत दिर सक रहेगे, तो क्या करोगे, अगर ऐसी कुछ घबराट है, stock से दूर रहे, vision 3 से 5 साल का है, मैं फिर कह रहा हूँ, accumulate mode में रहे, short term vision है, हट कुछ near term concern है, दोस्तों, जो transactionary, यानि, आगे बनते दिखाई दे रहे हैं, और capex led जो growth है, वो story intact है, देखे, management नहीं indicate किया था, कि near term कुछ concern देखने को मिल रहे है, ठीक है, जो temporary refrigerator gas, जो है pricing pressure, जील रहे है, और inventory realization हो रहा है, दोस्तों, order delay के कारण, customer जो agrochemical में है, उसके problem है, उसकी जो pricing की problem है, और agrochemical को लेकर के, जो orders है, उसको बहुत delay हो रहे है, वो medium term में आपको concern दिखेगा, दिखेगा, और देखे, सिर्फी SRF का concern नहीं है, आप ITC जा के देखे लिए, अमाम agrochemical companies को जा के देखे लिए, हर जगह ये problem हा रही है, ठीक है, next क्या है, जो उप term है nature में, एक significant growth opportunity हमारे इंतजार कर रही है, agrochemical और साथ ही साथ, APIs में, active pharmaceutical and integration segment में, इतना ही नहीं, management ने global demand की बात कही है, especially US में, और FCs, high capital intensity towards capital chemical makes us confident about the long term revenue earning growth of SRF, ठीक है, तो SRF में जो लगातार specialty chemical को लेकर के, बड़ा निवेश किया जा रहा है, यह तोड़ी surety देते हैं, long term investment को लेकर के, ठीक है, आगे देखते हैं, इतना ही नहीं, moreover, जो investment in the right area of the specialty chemical business, would improve earnings quality, और, यह जो cyclical packaging film के margin है, उसके आदा safe guard करते हो, आपको, दिखाई देगा, ठीक है, तो एक चीज़ याद है कि, जो packaging film के margin होती ही, वो cyclical रहती है business, अब आते हैं, कौन-कौन में, जो conference call ही, उसकी highlights क्या रही है, देखिए, SRF ने तीन नहीं product launch की है, agrochemical company में, उन्होंने, दो large dedicated facility, quarter 324 में, commission की हुई है, हमने already उपर चर्चा की है, कौन सी थी वो, company ने 11 billion का capex रखा हुआ है, quarter, 9 month का world quarter 23 में, और has added volume or revenue specialty chemical, ठीक है, यह चीज़े है, देखिए, जो यहाँ पर बाते लिखी है, मैंने इससे लिखी है, कौन-कौन में क्या हुआ है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पर, मैं, आप धीरी दे नीचे ले करके जा रहा हूँ, अगर आप चाहत हैं, तो इसे रोग करके पढ़ सकते हैं, क्योंकि तब तक हमने काफी अलड़ी चीज़ें इसमें लिखी है, उसे हम कर लिया है, अब मेरा जो main focus पे रहने वाल कुई, देखिए, मैं बहुत कर दूँगा, तमाम हमने चीज़ें बहुत अच्छे चर्चा कर लिए, main है future outlook को company क्या कह रही है, यह एक last part है, तो देखिए, outlook business chemical में क्या है, तो देखिए, specialty chemical, लगातार नए plant और ramp up चीज़ों को लेकर company बहुत focus कर रही है, agro demand जो है यह likely to pick up, customer attraction still strong, क्योंकि जो delay हो रहा है, वो business क्या रहा है, customer strong है, तो agro chemical में जब आपको अच्छा चीज मिलेगा, overall ची वो intact है, global customer जो है दोस्तों, वो deers कर रहे है, theme continue है दोस्तों, focus on growth of pharma particle ठीक है, और significant, यह word ध्यान दीजेगा, significant recovery की बात हो रही है, quarter four में, floor chemical business, बाई सब तगड़ा demand है, HFC का, और नई जो commission PTFE के लिए क्या जा रहा है, और R32 plant के लिए, उसमें company बहुत दा focus कर रही है, ठीक तो भई, quarter four को लेकर के company काफी हमें, आपके सकते हैं, चीजें देख रही है, लेकिन मुझे लगता है, next quarter को लेकर के, मैं यह नहीं कहाँदा, खराब number साहेंगे, लेकिन मैं उतना ज़्यादा उतसाहित नहीं हूँ, ठीक है, आगे है, packaging film के business को लेकर के अगर आप आप पाएंगे, demand supplier एक बहुत बड़ा problem है अभीन के लिए, वो बहुत आ mismatch है, चाइना से भर-भर के माल आ रहा है, ठीक है, हाँ, एक आप कह सकते हैं, और कितना ही बरबाद होगे, तो down cycle जो है न, वो अपने peak में है, ठीक है, और industry over capacity taper over time, ठीक है, ठीक है, तो बाई फिल्म में अच्छा आने लगेगा, तो चीज़े एक साथ जब बढ़ेंगी, stock पकड़ में नहीं आएगा, ठीक है, आप देखें, जो business segment सबसे अच्छा काम किया है, इस बार, technical textile, ठीक है, high operating leverage और cost optimization by capacity relation across various plant, company जो शांदार operating leverage प्राप्त किया है, और इतना ही नहीं, cost optimization किया है, ये बहुत अच्छा, इस company का फायदा हो रहा है, ठीक है, और आप देखें, इस प्रकार से, ये जो चीज़े है, technical को लेकर के, काम नहीं, काफी अच्छा काम कर रही है, ठीक है, मुझे लगता है, और हमने काफी चीज़े करी ली, cover पूरा, ठीक है, कौन कौल, अगर आप पास करके पढ़ना चाते हैं, तो पढ़ सकते हैं, बट मुझे लगता है, और हमने, तमाम चीज़ें, जो cover करनी थी, वो कर ली है, आप यहाँ तक जुड़े रहे, अपना किमती समय दिय इस बात का बहुत धन्यवाद दोस्तों, यह भी इस वीडियो का अंत है, चैनल में पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रू किजेगा, चैनल